Hey guys, welcome back to our YouTube channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज हम एक्सप्लोर करेंगे इस वीडियो में kharghar sector 14 CIDCO के इस प्रोजेक्ट को, जो कि न्यूली कंस्ट्रक्ट हो रहा है। चैनल पे पहली बार हो, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाता रहता हूँ। तो दोस्तों, अभी हम CIDCO के साइट पे हैं, आप ये सामने देख सकते हैं। तो सबसे पहले ये न्यूज़ है कि यहाँ पर kharghar bus depot बन रहा है sector 14 में, और उसी के साथ साथ CIDCO के फ्लैट्स भी अवेलेबल होंगे प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत, जिसमें EWS और LIG इन दो कैटेगरी वाले लोगों के लिए फ्लैट्स अवेलेबल होंगे। तो दोस्तों, जैसे कि आप ये सामने देख रहे हैं, अभी 8 फ्लोर का काम इसका हो चुका है और उसी के जस्ट बाजू में आप जो ये सामने देख रहे हैं, ये kharghar bus depot का काम चल रहा है और ये होर्डिंग लगी हुई है, इसके प्रोजेक्ट के रिलेटेड सारी डिटेल दी गई है। आप वीडियो को पॉज करके गाइज पूरा पढ़ सकते हो, इसको रीड कर सकते हो। तो जो इसका कंप्लीट, कंप्लीट होने का डेट दिया हुआ है वो 4 मई 2024 का है। तो आपको जैसे पता है, जो प्रोजेक्ट बनने में टाइम लगता है और कभी जल्दी भी हो जाता है, कभी टाइम के आगे भी चले जाता है, एक्सटेंड हो जाता है। तो गाइज, इस प्रोजेक्ट को जो कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं वो India के most trusted company Tata group है। तो आई होप टाटा ग्रुप इस प्रोजेक्ट को टाइमली कंप्लीट कर दे, ताकि इसका जो बेनिफिट है लोगों को जल्द से जल्द मिले। अब हम चलते हैं और डिस्कस करते हैं इसके लोकेशन के बारे में। तो ये आप देख सकते हैं CIDCO का प्रोजेक्ट, उसके ही जस्ट बाजू में kharghar sector 14 का ये मेट्रो स्टेशन है, तो काफ़ी नियर बाय है। और उसके ही अपोजिट में गाइज डीमार्ट, रिलायंस डिजिटल और हॉस्पिटल, लेंसकार्ट, बहुत सारे शोरूम है जो आपको नियर बाय वॉकिंग डिस्टेंस पर मिल जाएंगे। और यहीं से गाइज ये जो रोड जा रहा है हाईवे की तरफ जा रहा है पुणे मुंबई, जो कि 1 से 2 मिनट के दूरी पर मुंबई पुणे हाईवे आपको 2 मिनट के दूरी पर है। यहाँ से जो रेलवे स्टेशन है kharghar का वो अप्रॉक्स 3 किलोमीटर है, जिसको जहाँ पर जाने के लिए आपको 8 मिनट लगते हैं। और यहाँ से सेंट्रल पार्क गोल्फ कोर्स का जो डिस्टेंस है वो 3 किलोमीटर है। तो दोस्तों, उसमें भी आपको जाने के लिए आपको 8 से 9 मिनट का टाइम लगता है। तो गाइज, ऐसे ही मैं नहीं बोल रहा हूँ कि ये Prime Location, ये काफ़ी Prime Location है जहाँ पर आपको हर चीज़ नियर बाय है। अगर आप रेलवे स्टेशन देखें या तो मेट्रो स्टेशन देखें या डीमार्ट देखें, रोज़मर्रा के लाइफ में यूज़ होने वाली जितनी भी चीज़ें हैं लोग डीमार्ट से लेते हैं, तो हर चीज़ यहाँ पर गाइज नियर बाय है। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कोई क्वेरी है कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए, मैं आपको आंसर करने की पूरी कोशिश करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video.